आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Gardening boy पे। तो आज है रविवार का दिन और हम आए हैं नर्सरी पे आपके लिए एक नई जानकारी लेके। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। उससे पहले आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर रखें।
हमारे कई सब्सक्राइबर के कमेंट आ रहे थे कि हम हरी मिर्च की प्लांट कैसे लगा सकते हैं गमलों में। तो आज की वीडियो इसी टॉपिक पे है, तो वीडियो लास्ट तक आप देखिए, आपको सारी जानकारी दी जाएगी इस वीडियो में। तो हरी मिर्च के प्लांट हम गमलों में भी लगा सकते हैं और अभी मैं आपको ये प्लांट दिखाने वाला हूँ। बहुत छोटी सी जगह पे लगे हैं और अच्छे से फ्रूटिंग कर रहे हैं। पहले इनकी फ्रूटिंग आप देख सकते हैं, इनकी फ्रूटिंग काफ़ी अच्छी हो रही है और ये प्लांट किसी बड़े गमले में नहीं लगे हैं। मैं आपको इनका गमला दिखाता हूँ। तो ये एक छोटे से पॉली बैग में लगे हुए हैं। ये पाँच इंच का पॉली बैग है और इसमें मिट्टी भर के ये प्लांट लगाए हैं और आप इनमें फ्रूटिंग देख सकते हैं। फ्रूटिंग काफ़ी अच्छे साइज़ की हो रही है और ये मिर्चें रेड हो जाएंगी तभी अचार के काम आती हैं और भी इनके कई काम होते हैं। ये मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती हैं। अभी हम आपको तीखी मिर्च भी दिखाएंगे जो छोटे साइज़ की होती है। आप ये मिर्च देखिए और इनकी फ्रूटिंग देख सकते हैं। तो आप जब भी मिर्च लगाएं तो किसी अच्छी दुकान से अच्छे सीड ख़रीदें, जब भी जाके आप ऐसे फ्रूटिंग अच्छी ले सकते हैं। अगर आपके जो सीड हैं वो ख़राब क्वालिटी के होंगे तो वो ग्रो नहीं होंगे और अगर ग्रो हो गए तो उन पे अच्छी फ्रूटिंग नहीं होगी। मिर्च के प्लांट पे बहुत जल्दी बीमारियां लग जाती हैं, तो आप इसका ख्याल रखिए कि इसमें माइट थ्रिप्स की बीमारी बहुत जल्दी लगती है, जिससे जिसकी पहचान आपको बता दें तो इनके जो पत्ते होते हैं वो सिकुड़ जाते हैं, ऐसा लगता है नाव की तरह पत्ते मुड़ जाते हैं। तो आप इससे पहचान लें कि आपके प्लांट पे माइट और थ्रिप्स का अटैक हो चुका है। बाज़ार में आपको काफ़ी पेस्टिसाइड मिल जाएंगे जो कि इस बीमारी से आपके प्लांट को बचाएंगे, पर आप केमिकल के तरफ ना जाएं, आप घरेलू उपचार भी कर सकते हैं। आप अपने प्लांट को डेली शावरिंग करें। प्लांट को शावरिंग बहुत पसंद है। जब आपका प्लांट फ्लावरिंग पे हो तब कभी भी उस पर शावरिंग नहीं करनी चाहिए। इससे प्लांट की जो फ्लावरिंग होती है वो ख़राब हो जाएगी और आपका प्लांट फ्लावरिंग के बाद फ्रूट नहीं बनेगा। इसलिए जब तक आपका प्लांट फ्रूटिंग पे नहीं है तब तक आप इस पर बारिश कर सकते हैं फुहारे की, जिससे आपके प्लांट पे किसी भी तरह का कोई भी इंसेक्ट या पेस्टिसाइड की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका प्लांट सही रहेगा।
आप पत्तियों के पीछे भी देख सकते हैं, अगर कोई बीमारी लगे तो आप तुरंत इसका उपचार कर सकते हैं। या तो आप लहसुन की कुछ कलियाँ लेके उसका पेस्टिसाइड बना के अपने प्लांट पे छिड़कें, जिससे किसी भी तरह के रोग इसमें नहीं लगेंगे। अगर आप घरेलू पेस्टिसाइड बनाना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताएँ, हम इस टॉपिक पे ज़रूर एक वीडियो लाएँगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से इनमें फ्रूटिंग हो रही है और ये प्लांट किसी बड़े गमले में नहीं लगे हैं, बाकी एक छोटे से पॉली बैग में लगे हैं। तो आप इनको 10 इंच के गमले में लगा सकते हैं। चार से पाँच प्लांट आपके घर के लिए काफ़ी होंगे। तो आप देख सकते हैं। और आपको इस बात का और भी ख्याल रखना है कि कभी भी फ्रूटिंग जब आपके प्लांट पे फ्रूटिंग से पहले फ्लावरिंग होती है, उस समय आपको ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। ओवर वाटरिंग से जब फ्लावरिंग पे प्लांट होता है, ओवर वाटरिंग के कारण उसकी फ्लावरिंग गिर जाती है। अब इसमें और भी कुछ बातों का आपको ख्याल रखना है, जैसे कि आपने जब सीड खरीद लिए अच्छे क्वालिटी के और आपका प्लांट भी ग्रो हो गया और प्लांट फ्लावरिंग पे भी आ गया है, तब इसमें बात आती है खाद की। तो आप अच्छी खाद डालेंगे तो अच्छे से फ्रूटिंग होगी। तो आप देख सकते हैं ये प्लांट इस प्लास्टिक के गमलों में लगाए हुए हैं और इनकी अभी आपको हम फ्रूटिंग दिखा देते हैं। तो इन प्लांटों को हो गया है पैंतीस दिन के लगभग ये प्लांट हो चुके हैं और इनकी अभी हम फ्रूटिंग आपको दिखा दें तो आप यही कहेंगे कि इनमें फ्रूटिंग तो अभी हमें दिख नहीं रही है, पर आपको बता दें इनमें फ्रूटिंग हो रही है, स्टार्ट हो रही है। और आप देख सकते हैं ये जितने भी प्लांट है ये सब धूप में रखे हुए हैं। तो आपको इस बात का ख्याल रखना है कि कोई भी प्लांट हो जब तक उसे सनलाइट नहीं मिलेगी, आप चाहे उसमें कितनी भी अच्छी खाद दे दें, चाहे कितनी भी अच्छी उसे मिट्टी दें, जब तक उसे धूप नहीं मिलेगी तब तक वो फ्रूटिंग नहीं कर सकता। तो जिस बीमारी के मैं बात बता रहा था वो देखिए इन प्लांटों पे अटैक हो चुका है। पर यहाँ पे ज़्यादातर केमिकली यूज किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक प्लांट नहीं, यहाँ पे हज़ारों प्लांट लगे हुए हैं। तो आप देख सकते हैं इन पे अटैक हो चुका है। इसलिए बड़े लेवल पे जब भी इनकी खेती होती है तो वहाँ पे केमिकल का यूज किया जाता है। इसलिए आप अपने घर पे ऑर्गेनिक सब्जियाँ उगाएँ और अच्छी जहरीली सब्जियों से दूर रहें। अपने घर की सबसे अच्छी सब्जियाँ उगाएँ, ऑर्गेनिक उगाएँ, जो कि हमारे लिए बहुत अच्छी होती है। तो बस मेरे को इस वीडियो में आपको यही जानकारी देना था कि अगर आप अपने घर पे मिर्च के प्लांट लगाना चाहते हैं बिना किसी केमिकल के तो आप कैसे लगा सकते हैं। बाकी आप अपने सामने रिजल्ट देख सकते हैं।
इन बातों का ध्यान रखें, आप भी गमलों में हरी मिर्च के प्लांट लगा सकते हैं और प्लांट आप लगा सकते हैं। अभी तो बहुत ज़्यादा सर्दियां पड़ रही हैं, जनवरी की आठ तारीख हो गई है, सर्दी बहुत है, पर आप इसकी सीडलिंग फरवरी में कर सकते हैं। जैसे ही बाहर के दिन लगते हैं आप सीडलिंग करें और आपका प्लांट जो फ्रूटिंग से मार्च में वो फ्रूटिंग करने लगेगा। और बाकी आप किसी अच्छी दुकान से सीड लें और अगर आप अपने घर की हरी मिर्च जो लाल मिर्च हो जाती है, अगर उसी के सीड आप ग्रो करना चाहते हैं तो किसी अच्छी साइज़ की लाल मिर्च लें और उसके सीड आप गमले में डाल दें फरवरी के समय, तो वो प्लांट ग्रो हो जाएंगे और उन्हें फिर अच्छे से केयर करके आप अच्छी फ्रूटिंग ले सकते हैं। तो आपको हमारी वीडियो कैसे लगी? अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल पे इसी तरह की Gardening की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब रखें ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। हमारे चैनल पे आपको खेती करनी हो या फिर आपके घर में Kitchen garden हो, सभी तरह की वीडियो आपको इस चैनल पे मिलेगी। तो अब मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और हमें दीजिए इजाज़त।